फिल्म की शुरुआत में हम देखते हैं 1963 में मेक्सिको को, जहां पे कुछ मजदूर खुदाई करके एक बॉक्स निकाल रहे हैं। फिर हमें एक दीवार दिखाया जाता है जहां बहुत सारी तितलियां बैठी हुई थी। उसके बाद हम एक लड़की को देखते हैं जो किसी के साथ फोन में बात कर रही होती है। तभी उसे अपने रूम में किसी के पैरों के निशान दिखाई देते हैं, लेकिन वहां पर तो कोई होता नहीं है। इसीलिए लड़की डरकर अपने रूम से बाहर जाती है और उसे बाहर एक बॉक्स दिखाई देता है। फिर तभी उस लड़की को कोई खींच कर ले जाता है और उस लड़की को किसने खींचा कहाँ गई हमें इस मूवी में आगे पता चलेगा। फिर हमें एक घर दिखाया जाता है और ये वही घर है जहां अभी अभी कांड हुआ था। उसके बाद कहानी शिफ्ट होती है दूसरी लड़की पर जिसका नाम अंबर होता है। अंबर हाल ही में अमेरिका में चोरी छुपे आई है और उसकी आईडी भी नहीं है, इसीलिए उसके होटल वाले ने आईडी ना देने के कारण उसे होटल से निकाल दिया। और अंबर एक सिलने की फैक्ट्री में काम करती है। फिर वही दीवार पर अंबर एक पोस्टर देखती है जिसमें कम रेंट पर रूम मिल रहा है और वहां पर सिर्फ लड़कियां अलाउ है। ये देखकर अंबर बहुत ही ज्यादा खुश हो जाती है। उसके बाद अंबर उस पोस्टर वाले एड्रेस पर पहुंच जाती है और वहां उसको घर का मालिक मिलता है जिसका नाम रेड होता है और ये वही घर है जो हमें मूवी के शुरुआत में दिखाया गया था। फिर अंबर के पूछने पर बताता है कि इस घर में तुम्हारे अलावा और एक लड़की रहती है। उसके बाद रेड अंबर से एक महीने का रेंट एडवांस में ले लेता है और साथ में ये भी बताता है कि रात को जल्दी घर वापस आना होगा और यहाँ दारू और सिगरेट पीना बिल्कुल मना है। फिर अंबर इन सारी बातों के लिए मान जाती है और रूम में शिफ्ट हो जाती है। फिर रात में अंबर को नीचे से रोने और चिल्लाने की आवाज़ सुनाई देती है और अंबर को काफ़ी अजीब लगता है, लेकिन वह इस बात पर ज़्यादा ध्यान नहीं देती। फिर वह सोते हुए अपनी माँ की तस्वीरें देखती है और उन्हें याद करती है और तब हमें पता चलता है कि अंबर के माँ की तबीयत बहुत ज़्यादा खराब होने के कारण गुजर गई और उसकी माँ हमेशा उसके सपने में आती रहती है और उससे बातें करती है। फिर अंबर अगली सुबह उस लड़की से मिलती है जो इसी बिल्डिंग में रहती है और वह बताती है कि रेड बुरा आदमी है। फिर वह चली जाती है और अंबर इस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं देती। उसके बारे अंबर फैक्ट्री में काम करने जाती है और उसका वहाँ एक फ्रेंड भी है जिसका नाम किन्सी होता है। फिर किन्सी बताती है कि तुम्हें आईडी बनाने के लिए 3000 रुपये लगेंगे और अंबर कहती है कि 3000 क्यों, तुम्हें तो 1000 बोला था। फिर किन्सी कहती है कि तुम अमेरिकन नहीं हो इसीलिए ज्यादा पैसा देना पड़ेगा। उसके बाद अंबर वहां रहने वाले अपने अंकल के घर में जाती है क्योंकि उसके अंकल उसे एक जॉब देने वाले थे।
और अंकल कहते हैं कि तुम अगले हफ्ते अपने आईडी कार्ड लेकर मैं तुम्हारी जॉब लगवा दूंगा। फिर रात के डिनर के बाद जब अंबर वापस होटल पहुंचती है तो वहां पर उसे बेसमेंट में से अजीब अजीब आवाजें सुनाई देती है, इसीलिए वह चेक करने के लिए उस बेसमेंट की तरफ जाती है। तभी रेड वहां आ जाता है और कहता है कि बेसमेंट में जाना मना है और वो प्राइवेट है, और साथ ही दूसरे रूम का दरवाज़ा बंद करके बताता है कि ये स्टडी रूम भी प्राइवेट है। उसके बाद अंबर रेड से अपना डिपॉजिट के पैसे वापस मांगती है और कहती है कि जितने दिन में रही हूँ उसके पैसे काट कर बाकी मुझे दे दो। फिर रेड उसको साफ मना कर देता है और कहता है कि वह पैसे खर्च हो चुके हैं। फिर अंबर रूम में जाकर अपने पैसे गिनती है और उसके पास बहुत ही कम पैसे हैं अपना आईडी बनाने के लिए। फिर अंबर नीचे से रोने की आवाज़ सुनकर अपने पड़ोसी के रूम में जाती है, लेकिन वह वहां पर नहीं होती, इसीलिए वहां से चली जाती है। और तभी हम कमरे में एक आत्मा को देखते हैं जिसका सिर्फ आंखें चमक रही थी। फिर उसी रात अंबर सोते टाइम अपनी माँ का सपना देखती है और उसके सपने में एक बॉक्स दिखाई देता है, इसमें से कोई हाथ निकाल रहा था और ये वही बॉक्स है जो मैक्सिको में मिला था। फिर अगले दिन अंबर अपने बॉस से पैसे एडवांस मांगती है, लेकिन उसका बॉस ये कहकर मना कर देता है कि तुम काम बहुत धीरे करती हो और उसे सिलाई के काम से हटाकर पैकेजिंग के काम पर लगा दिया जाता है। उसके बाद अंबर और किन्सी एक बार में जाते हैं जहां अंबर अपने सारे पैसे किन्सी को दे देती है और कहती है कि मेरी आईडी जल्दी से बना दो। उसके बाद वह अपने होटल की ओर जा रही होती है और रास्ते में उसे कुछ अजीब सा महसूस होता है। फिर होटल पहुंचने के बाद वह देखती है कि एक आदमी अपने सर को दीवार पर पटक रहा है, लेकिन अंबर उसे इग्नोर करके अपने रूम में चली जाती है। फिर अंबर वहां पर आई हुई दो नई लड़कियों से मिलती है जो देखने में थोड़ी अजीब है। तीनों यहाँ पर बातचीत करने लगते हैं और सिगरेट पीने लगते हैं। तभी यहाँ पर रेड आ जाता है और कहता है कि यहाँ सिगरेट पीना मना है। फिर अंबर रेड से कहती है कि तुमने बोला था कि इस होटल में कोई आदमी नहीं है, तो नीचे कौन था? इस पर रेड कहता है कि वह मेरा भाई है और वह थोड़ा सा पागल है। फिर उसी रात अंबर चुपके से प्राइवेट रूम में घुस जाती है जहां उसे अजीब अजीब चीजें मिलती है, जैसे किसी को टॉर्चर करके मारने की चीजें और कुछ तस्वीरें जिसमें लोगों को सजा दिया जा रहा था, और उस बॉक्स का तस्वीर भी देखती है जिसे वह अपने सपने में देखा था। फिर अगले दिन सुबह अंबर किन्सी को कॉल करती है पर कॉल नहीं लगती। फिर अंबर अपने बॉस से पूछती है कि किन्सी कहाँ है और उसका बॉस बताता है कि किन्सी काम छोड़कर चली गई है। उसके बाद अंबर को रियलाइज होता है कि किन्सी उसके सारे पैसे लेकर भाग गई है। उसके बाद अंबर वापस अपने होटल आती है और जब वह नहा रही होती है तो उसे फिर से वहां पर औरतों की रोने और चिल्लाने की आवाज़ सुनाई देती है।
और उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है। फिर उसे एक औरत उसकी तरफ आती हुई दिखाई देती और जब वह स्किन बताती है तो वहां कोई नहीं होता। फिर अंबर रेड से पूछती है कि उसका पड़ोसी फ्रेया कहाँ गई और रेड बताता है कि वह तो परसों ही चली गई। फिर अंबर वापस अपने रूम में जाती है और जब वह सो रही थी तो उसे कुछ अजीब लगने लगता है। तब उसे एक लड़की और एक बूढ़ी औरत की आत्मा दिखाई देती है और लड़की उससे मदद मांग रही होती है कि मुझे बचाओ। फिर तभी उस लड़की को कोई बेसमेंट के अंदर खींच लेता है। उसके बाद अंबर अपना कपड़ा पैक करने लगती है क्योंकि उसे लगता है कि यहाँ पर ज़रूर आत्माएं रहती है। कपड़े पैक करने के बाद वह रेड से पैसे मांगने जाती है। फिर उसका भाई बेकर कहता है कि रेड यहाँ नहीं है, जब आएगा बता दूंगा। उसके बाद अंबर किसी दूसरे होटल जाती है जहाँ उसके पास पैसे तो नहीं है, इसलिए उसको कोई रूम नहीं मिलता है। फिर अंबर रेड को फोन करती है कि और कहती है कि मुझे पैसों की ज़रूरत है, प्लीज़ मुझे मेरे पैसे वापस दे दो, और एक रेस्टोरेंट में बैठ जाती है। थोड़ी देर बाद रेड वहां पर आता है और अंबर को थोड़े पैसे देकर लालच देता है कि बाकी के पैसे तुम्हें मैं होटल चल कर दूंगा, और वह अंबर को लेकर वापस उसी होटल में आ जाता है और कहता है कि तुम्हारे पैसे रूम में है, जाकर ले लो। अब अंबर रूम में जाती है तो वहां पर उसको कुछ भी नहीं मिलता और रेड आकर उसे जबरदस्ती दारू पिलाने लगता है, लेकिन अंबर उसे मना कर देती है। तभी वहां पर टेकर आ जाता है और वह जबरदस्ती अंबर को दारू पिलाता है। फिर अंबर काफी डर जाती है और उसे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि यह लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं। फिर उसी रूम में वह दोनों लड़कियां भी आ जाती है जो बेकर और रेड से काफी डरी हुई थी। उसके बाद वह तीनों अपने सपनों के बारे में बात करते हैं कि उनके सपने में एक बॉक्स आता है और उन्हें लगता है कि वह बॉक्स यहाँ के बेसमेंट में है। फिर अंबर बुरे बुरे सपने आने लगते हैं और वह जाग जाती है। तब वह देखती है कि रेड और बेकर उन दोनों लड़कियों को उठाकर कहीं ले जा रहे हैं। फिर वह उन्हें रोकने की कोशिश करती हैं, लेकिन बेकर उसे मारता है और एक कमरे में बंद कर देता है। और तभी घर के बाहर अंबर के अंकल आए हुए थे और रेड कहता है कि कोई भी अंबर यहाँ नहीं रहती। फिर अंकल कहता है कि नहीं, वह यहीं पे रहती है, मुझे पता है। लेकिन रेड उन्हें अंदर नहीं आने दे रहे थे और तभी अंकल अंबर को खिड़की पर देख लेते हैं और रेड को धक्का देकर वह ऊपर की तरफ जाने लगते हैं और अंबर के रूम का दरवाज़ा खोलने की कोशिश करते हैं, लेकिन पीछे से बेकर आता है और उन पर हमला करके उन्हें मार डालता है। उसके बाद वे अंबर को अजीब कपड़े पहनाते हैं और रेड उसके बॉडी पर कुछ लगाता है। फिर अंबर खुद को आज़ाद करने के लिए कहती है, लेकिन रेड नहीं मानता और कहता है कि मेरा भाई उस बॉक्स की वजह से ये सब कर रहा है, उसने हमारे माँ के साथ भी ऐसा ही किया था और अब तुम्हारे साथ भी ऐसा ही करेगा, क्योंकि वह बीमार है और जब वह ये करता है तो वह बिल्कुल ठीक हो जाता है। फिर बेकर अंबर को उठाकर बेसमेंट में ले जाता है और जाते जाते रास्ते में अंबर को बहुत सारी आत्माएं दिखती है जिन्होंने बिल्कुल वैसे ही कपड़े पहने हुए थे और हमें पता चलता है कि इन सारी लड़कियों को बेकर ने ही मारा है। फिर बेकर अंबर को लेकर एक रूम में जाता है जहां बहुत सारी कैंडल्स रखी हुई थी और वहां कई लाशें भी थी जिनके सर नहीं थे। फिर अंबर को वही लेटाकर बांध दिया जाता है और सामने वाला बॉक्स खोल देता है जो वह अपने सपने में देखा करती थी और बेकर वहां से चला जाता है। फिर तभी वहां अंबर के अंकल आ जाते हैं और उसे खोल देते हैं। फिर दोनों वहां से भागने लगते हैं। तभी वह दोनों एक अंधेरे से रूम में पहुंच जाते हैं। फिर अंबर को दिखता है कि वह अपनी माँ के साथ है और तभी हमें पता चलता है कि वह बस सपना देख रही है क्योंकि रियलिटी में वह अब भी वही लेटी हुई है। फिर तभी उस बॉक्स में से एक क्रिएचर बाहर निकलता है और अंबर के पास आता है। तब हम अंबर के सपने में देखते हैं कि अंबर की माँ उसे मारने की कोशिश कर रही है, लेकिन तभी अंबर अपनी माँ को पीलो से मुंह दबाकर मार देती है। तब वह जाग जाती है और वो क्रिएचर भी वहां से जा चुका था। फिर अंबर वहां से बाहर जाती है और प्राइवेट रूम से एक हथियार उठाती है, उनके रूम में जाती है और वह सबसे पहले रेड के टांग पर वार करती है जिसे वह नीचे गिर जाता है और वह बेकर को भी एक मारती है। फिर बेकर उसे नीचे गिराकर एक टांग तोड़ देता है। तभी दूसरी लड़की वहां से भागने की कोशिश करती है, लेकिन बेकर उसको पकड़कर ऊपर से नीचे गिरा देता है जिससे वह मर जाती है। फिर बेकर अंबर को भी गला दबाकर मारने लगता है। तभी अंबर एक कांच के टुकड़े से उसका गला काट देती है और अंदर जाकर वही औजार लाकर उसे जान से मार देती है। उसके बाद वह रेड को उठाकर उसी रूम में लेटा देती है। तभी हम देखते हैं कि उस बॉक्स में से वापस वही क्रिएचर बाहर आता है, उसके सर को अपने अंदर डालकर खा जाता है। उसके बाद अंबर बाहर चली जाती है। उसके बाद हम देखते हैं कि अंबर का पैर भी अपने आप ठीक हो जाता है और उसके पास तितली भी आने लगती है और वह एक अलग ही एनर्जी महसूस करने लगती है। इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है।